हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके बेल बटन को प्रेस कीजिए। क्या है जन्म kundali, इसके क्या लाभ हैं, आइए जानें इसे रोचक तरीके से। अद्भुत है ये मानव चोला और उससे भी अद्भुत है ये जिंदगी। हमें जिंदगी का राज पाने के लिए जिंदगी को जिंदगी से जोड़े रखना होता है। इसी जोड़ के लिए ज्योतिष विज्ञान में जन्म पत्रिका एक बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी का कार्य निभाती है। यहाँ कुछ प्रश्न उत्पन्न होते हैं, जैसे वास्तव में इसका लाभ क्या है, अगर है तो क्यों कुछ लोग इसमें विश्वास नहीं करते। कुछ तो इसे अंधविश्वास मानते हैं, पर लुके छिपे विशेषकर अपने ऊपर कोई आपत्ति आने पर भी वे ज्योतिषियों के पास जाते हैं। ज्योतिष और जन्म पत्रिका का बहुत महत्व है, जो हमारे ऋषियों मुनियों जैसे वशिष्ठ, व्यास, बराह मिहिर, पाराशर, कश्यप, आर्यभट्ट द्वारा आध्यात्मिक शक्तियों के आधार पर लिखा गया वैदिक ज्ञान है। ज्योतिष एक शुद्ध विज्ञान है। अगर सही गणित लगाया जाए तो किसी भी जातक को बताया जा सकता है कि उनके आने वाले जीवन का क्या लेखा जोखा है। शंका का भाव मानव मन में हमेशा लगा रहता है। भविष्य जानने के लिए वे हमेशा उत्सुक होते हैं। ज्योतिष विज्ञान द्वारा भूत में हुई और भविष्य में होने वाली घटनाओं के संबंध में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। जन्म पत्रिका को जन्म kundali भी कहते हैं। अब ये प्रश्न भी उठता है कि आखिर जन्म kundali है क्या। जन्म kundali आकाश का उस समय का नक्शा है जब कोई बच्चा जन्म लेता है। उस समय आकाश में कोई भी ग्रह कहाँ है, इसका वर्णन जन्म kundali में होता है। जन्म kundali में स्थित नौ ग्रह और बारह राशियां ही मनुष्य जीवन को प्रभावित करते हैं। तारा समूह का सीधा प्रभाव पृथ्वीवासियों पर पड़ता है। जो नैसर्गिक गुण उन तारा समूह में होते हैं वे सब उन व्यक्तियों में पाए जाते हैं जिन पर इन राशियों का प्रभाव पड़ता है। प्रत्येक राशि की अपनी एक अलग विशेषता और महत्व होता है। आप यह भी जान लीजिए कि आकाश मंडल में अवस्थित असंख्य तारों के बारह समूहों को बारह राशियों मेष, वृष, मिथुन, कर्क, कन्या आदि के नाम से जाना जाता है। दरअसल कई तारे और नक्षत्र मिलकर आकाश मंडल में जो आकृति बनाते हैं उसी के अनुरूप उनका नाम रखा गया है। जैसे मेष राशि के अंतर्गत पड़ने वाले तारा समूह को काल्पनिक रेखाओं से जोड़ा जाए तो मेष के आकृति विशेष बनती है। इसी प्रकार अन्य राशियों के तारा समूह से अलग अलग आकृति बनती है। जैसे वृष राशि से बैल, मिथुन से जुड़वा बच्चे, कर्क से करकट, सिंह से शेर, कन्या से कुमारी आदि आकृति बनती है। एक ही दिन में जन्मे विभिन्न व्यक्तियों के जन्म नक्षत्र और ग्रह स्थिति अलग अलग होते हैं। इसलिए एक ही दिन में जन्म लेने वाले व्यक्तियों में से कोई राजा होता है तो कोई रंक, कोई नेता होता है तो कोई चोर होता है और कोई साहूकार। जन्म kundali विवरण आपकी हथेली पर भी होता है।
हथेली की इन रेखाओं में आपका भूत, भविष्य और वर्तमान छिपा हुआ है। इन्हीं रेखाओं द्वारा किसी भी व्यक्ति का स्वभाव, चरित्र एवं उसकी उन्नति और अवनति का ज्ञान हो सकता है। जन्म कुंडली देख ज्योतिष इस विज्ञान द्वारा एक अच्छे ज्योतिष का एक कर्तव्य बनता है कि वे जातक की जन्मपत्री या हस्तरेखा पढ़ने के बाद कोई ऐसी बात अगर कहनी आवश्यक ही हो तो जातक को उसकी मानसिक स्थिति का एहसास दिलाएं और इस बात को दृढ़तापूर्वक कहें कि प्रबल इच्छा शक्ति के द्वारा ज्योतिष मार्गदर्शन से हर दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदला जा सकता है। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट्स में जरूर बताइए।